Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं चौदह दिसंबर दो हज़ार तेईस के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जोड़ देखिएगा। आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कबीर बेदी को किस देश के द्वारा सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है? आंसर हो जाएगा इटली। तो इटली की गवर्नमेंट के द्वारा एक्टर कबीर बेदी को इटली के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है। इस सम्मान का नाम है Order of Merit of the Italian Republic, जिसे मेरिटो डेला रिपब्लिका इटालियाना भी बोला जाता है। दोस्तों, इस सम्मान के स्क्रॉल पर इटली के राष्ट्रपति मैटरेला के हस्ताक्षर किए गए हैं। कबीर बेदी एक भारतीय एक्टर हैं और उन्हें इटली और यूरोप में इतालवी टीवी मिनी सीरीज में समुद्री डाकू सैंडोकन की भूमिका निभाने के लिए जाना जाता है। दोस्तों, उन्होंने एक इटली के टीवी मिनी सीरीज में समुद्री डाकू सैंडोकन की भूमिका निभाई थी, जिसके कारण वो इटली और यूरोप में काफी फेमस हो गए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए इटली की गवर्नमेंट के द्वारा ये सम्मान उन्हें दिया गया है। बात करते हैं Order of Merit of the Italian Republic की। तो यह इटली का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी और यह सम्मान साहित्य, कला, अर्थव्यवस्था, सार्वजनिक सेवा और सामाजिक परोपकारी और मानवीय गतिविधियों के क्षेत्र में योगदान देने के लिए दिया जाता है। दोस्तों, हमारे देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है भारत रत्न। इटली के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो इटली की कैपिटल रोम है, राष्ट्रपति हैं सर्जियो मैटरेला, प्रधानमंत्री हैं जियोर्जिया मेलोनी। यहाँ पर ये आप यूरोप महाद्वीप देख पा रहे हैं, यहाँ पर स्थित है इटली। ठीक है, तो इसकी लोकेशन भी आप देख लीजिएगा। हाल ही में दुनिया के सबसे सक्रिय ज्वालामुखी माउंट एटना ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ था और यह जो ज्वालामुखी है ये इटली के सिसिली द्वीप पर स्थित है। दोस्तों, अभी हाल ही में इटली की गवर्नमेंट के द्वारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला लिया गया है। तो इटली चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से अलग हो गया है। आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर लीजिएगा तो वहां पर पीडीएफ मिल जाएगी। आपको टेलीग्राम पर जाना है, स्टडीकर ऑफिशियल सर्च करना है तो हमारा चैनल मिल जाएगा और चैनल को जैसे ही आप ज्वाइन करेंगे तो आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर लें, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो हमारे ऐप पर e book, test series, P D F और डेली क्विज मिल जाता है, तो ऐप को डाउनलोड जरूर करिएगा। दोस्तों, हमारे ऐप पर आपको Monthly Current Affairs की ई बुक भी मिल जाएगी, दोनों माध्यम में, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में ई बुक उपलब्ध है, तो ई बुक को भी ऐप से प्राप्त कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, भगवंत मान सरकार तुहाड़े द्वार योजना किस राज्य में शुरू की गई है? आंसर हो जाएगा पंजाब। तो दोस्तों पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा भगवंत मान सरकार तुहाड़े द्वार योजना शुरू की गई है। इस योजना का उद्देश्य लोगों के दरवाजे पर नागरिक केंद्रित सेवाएं पहुंचाना है। दोस्तों इस योजना के तहत लोगों को जन्म प्रमाण पत्र, विवाह, मृत्यु, आय, निवास, जाति प्रमाण पत्र सहित तैंतालीस सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। अगर पंजाब में किसी को इन सेवाओं का लाभ उठाना है तो उसको एक नंबर डायल करना होगा। नंबर है दस छिहत्तर। दोस्तों हाल ही में लॉन्च की गई कुछ महत्वपूर्ण योजनाएं डिस्कस करते हैं, जैसे मिशन दक्ष बिहार की गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया है। पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति योजना कर्नाटक राज्य में शुरू की गई है। मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक पेंशन योजना छत्तीसगढ़ में शुरू की गई है। हॉट कुक्ड भोजन योजना उत्तर प्रदेश में, लाडली बहना योजना मध्य प्रदेश में, गृह लक्ष्मी योजना कर्नाटक में, सबल योजना हिमाचल प्रदेश में, मिशन शक्ति स्कूटर योजना ओडिशा में, मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना असम राज्य में शुरू की गई है। बात आई थी पंजाब की, तो पंजाब से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट current affairs भी डिस्कस कर लेते हैं। टाटा मोटर्स ने चंडीगढ़ में अपनी चौथी पंजीकृत वाहन स्क्रैपिंग सुविधा का उद्घाटन अभी हाल ही में किया है। पंजाब सरकार ने राज्य को नशा मुक्त बनाने के लिए मिशन होप इनिशिएटिव शुरू किया है। पंजाब सरकार अवशेष मुक्त बासमती चावल की खेती का पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने वाली है। अनुराग वर्मा पंजाब के नए मुख्य सचिव नियुक्त किए गए हैं। पंजाब पुलिस ने ओ पी एस क्लीन लॉन्च किया है। पंजाब सरकार ने स्कूल ऑफ एमिनेंस परियोजना अभी हाल ही में शुरू की थी। पंजाब की बेसिक जानकारी भी डिस्कस कर लेते हैं। तो पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है। राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित। भगवंत मान यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। विधानसभा की एक सौ सत्रह सीटें हैं, राज्यसभा की सात और लोकसभा की तेरह सीटें हैं। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि पंजाब में पांच महत्वपूर्ण नदियां कौन कौन सी बहती हैं। तो पंजाब की नदियों के नाम आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यहाँ पर आप पंजाब की लोकेशन देख सकते हैं। तो इसकी सीमा राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर और इसके अलावा इसकी सीमा पाकिस्तान से भी लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा उनतीसवां। तो कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का उनतीसवां संस्करण अभी हाल ही में आयोजित किया गया है। इसका आयोजन कोलकाता में पांच से बारह दिसंबर दो हज़ार तेईस तक किया गया है। दोस्तों इस फिल्म महोत्सव में उनतालीस देशों की दो सौ उन्नीस फिल्में प्रदर्शित की गई हैं। Israeli film children of nobody ने इनोवेशन मूविंग इमेजेज में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है और इस फिल्म का निर्देशन किया था इरेज टेडमोर ने।
कार्लोस डेनियन मालवे ने सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार जीता है। अंजना दत्ता की चलचित्रो एखोन ने स्पेशल जूरी पुरस्कार जीता है। दोस्तों, कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। दोस्तों, कुछ फिल्म पुरस्कार एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो कुछ समय पहले उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्रदान किए गए थे दो हज़ार इक्कीस के लिए। तो इनके विजेताओं को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो इसमें सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का अवार्ड दिया गया था रॉकेटरी the Nambi effect को, जो कि आर माधवन की फिल्म थी। सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार दिया गया था सरदार ऊधम को, और दोस्तों इसमें विक्की कौशल ने एक्टिंग की थी। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया था आलिया भट्ट को गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए, और कृति सेनन को भी सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया था मिमी फिल्म के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड दिया गया था अल्लू अर्जुन को पुष्पा फिल्म के लिए, और सर्वश्रेष्ठ डायरेक्शन का अवार्ड दिया गया था निखिल महाजन को गोदावरी फिल्म के लिए। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल चौदह दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। तो भारत में हर साल चौदह दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य है ऊर्जा के संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाना। दोस्तों, इस दिवस में भारत ग्रीन ऊर्जा को प्रमोट करता है, जिससे ऊर्जा संरक्षण और वायु प्रदूषण दोनों में भारत बेहतर हो सके। इसे पहली बार दो हज़ार एक में मनाया गया था। दोस्तों, दिसंबर माह में अब तक मनाए गए कुछ प्रमुख दिवस डिस्कस कर लेते हैं, जैसे एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस, दो दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस, दो दिसंबर को गुलामी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस भी मनाया गया है, तीन दिसंबर को विश्व विकलांग दिवस, चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया गया है, पांच दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस और विश्व मृदा दिवस मनाया गया है, सात सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस भी मनाया गया है, सात सितंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस भी मनाया जाता है, नौ दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस मनाया गया है और बारह दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन ने किस देश के साथ मिलकर मिस्र सेट टू सैटेलाइट लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा इजिप्ट। यानी मिस्र के साथ मिलकर के चाइना ने मिस्र सेट टू सैटेलाइट लॉन्च किया है। तो चाइना और मिस्र के बीच अंतरिक्ष सहयोग को बढ़ावा देने के लिए यह सैटेलाइट लॉन्च किया गया है। इसे चीन के Long March two C carrier rocket के जरिए लॉन्च किया गया था और इसको जिकुआन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से लॉन्च किया गया है। दोस्तों, यह एक ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है और चीन ने ये कहा है कि यह मिस्र के साथ डीप हाईटेक एरो स्पेस है। इस सैटेलाइट से कृषि क्षेत्र, राष्ट्रीय संसाधनों, शहरी नियोजन और तटीय परिवर्तन निगरानी आदि मामलों में मदद मिलेगी। चलिए दोस्तों, अब हम साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो मेटा और आई बी एम ने open source artificial intelligence development को बढ़ावा देने के लिए ए आई अलायंस लॉन्च किया है। गूगल ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल जेमिनी को लॉन्च किया है। जापान ने दुनिया के सबसे बड़े प्रायोगिक परमाणु fusion reactor J T sixty S A का अनावरण किया है। अच्युता कृष्णमूर्ति मंगल ग्रह पर रोवर संचालित करने वाली पहली भारतीय बनी है। गूगल ने आर्टिफिशियल चैटबॉट बार्ड को अभी हाल ही में लॉन्च किया है। चौदह साल बाद प्रसिद्ध वीडियो चैट ऐप ओमेगल को बंद किया गया है। तो ये है दोस्तों साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ important current affairs. Next question है, भारतीय वन और लकड़ी प्रमाणन योजना भारत सरकार के किस मंत्रालय ने शुरू की है? आंसर हो जाएगा पर्यावरण मंत्रालय ने। तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने भारतीय वन और लकड़ी प्रमाणन योजना शुरू की है। इसका उद्देश्य है भारत में स्थायी वन प्रबंधन को प्रोत्साहित करना। दोस्तों, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल के द्वारा इस योजना का संचालन किया जाएगा। याद रखिएगा कि वर्तमान में भारत के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? भूपेंद्र यादव जी। भारत की कुछ पर्यावरण नीतियां भी डिस्कस कर लेते हैं जो कि कई बार एग्जाम में पूछी जाती हैं। जैसे राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन से रिलेटेड है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर और सतहत्तर से रिलेटेड है, वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी से रिलेटेड है। ये कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है। ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण कानून सन दो हज़ार से, जैव विविधता संरक्षण अधिनियम दो हज़ार दो से, राष्ट्रीय पर्यावरण नीति दो हज़ार चार से और वन अधिकार अधिनियम दो हज़ार छह से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर सोनिया त्रिखा किस राज्य के लोक सेवा आयोग की सदस्य बनी है? तो दोस्तों डॉक्टर सोनिया त्रिखा जो हैं वो हरियाणा लोक सेवा आयोग की सदस्य बनी है। तो उन्होंने अभी हाल ही में हरियाणा लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में शपथ ली है और उन्हें शपथ दिलाई है हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने। दोस्तों डॉक्टर त्रिखा ने राज्य में सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रणालियों को बेहतर बनाने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसके अलावा उन्होंने डब्ल्यू एच ओ, यूनिसेफ और एशियाई विकास बैंक यानी ए डी बी के साथ कई वर्षों तक एक स्वास्थ्य सलाहकार के रूप में भी काम किया हुआ है। बात करें अगर हम हरियाणा लोक सेवा आयोग की, तो इसकी स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं आलोक वर्मा।
दोस्तों, हरियाणा लोक सेवा आयोग एक सरकारी एजेंसी है और हरियाणा सरकार की एक संवैधानिक संस्था है। संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह में किया गया है। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसे आप नोट कर लें। हरियाणा की बेसिक जानकारी भी डिस्कस कर लेते हैं। तो हरियाणा की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। राजधानी चंडीगढ़ है। राज्यपाल हैं बंडारू दत्तात्रेय, मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर। विधानसभा की नब्बे, राज्यसभा की पांच और लोकसभा की दस सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, quality of living city ranking दो हज़ार तेईस में भारतीय शहरों में पहले नंबर पर कौन है? आंसर हो जाएगा हैदराबाद। तो दोस्तों, अभी हाल ही में फाइनेंशियल सर्विस कंपनी मर्सर के द्वारा quality of living city ranking दो हज़ार तेईस को जारी किया गया है। यानी ऐसे शहरों की रैंकिंग जारी की है जो रहने के लिहाज से सबसे अच्छे माने जाते हैं। तो इस लिस्ट में भारतीय शहरों में हैदराबाद पहले नंबर पर है। और दोस्तों, एक सौ चौवनवीं रैंक पर पुणे है जो कि भारतीय शहरों में दूसरे स्थान पर है। बेंगलुरु एक सौ छप्पनवीं रैंक पर है और यह भारतीय शहरों में तीसरे स्थान पर है। तो दोस्तों, मर्सर के द्वारा ये जो रैंकिंग जारी की गई है इसमें भारतीय शहरों में हैदराबाद पहले पर है, दूसरे पर है पुणे, तीसरे पर है बेंगलुरु। ये तो बात हुई इंडिया की। अब हम बात करते हैं पूरी दुनिया की। तो दुनिया के सबसे अच्छे शहरों में पहले नंबर पर है ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना, दूसरे नंबर पर है स्विट्जरलैंड का शहर ज्यूरिख और तीसरे नंबर पर है न्यूजीलैंड की राजधानी ऑकलैंड। दोस्तों, मर्सर दुनिया भर के शहरों में प्रवासी श्रमिकों और उनके परिवारों की सुविधाओं के आधार पर यह रिपोर्ट जारी करता है। इस लिस्ट में चेन्नई एक सौ इकसठवें, मुंबई एक सौ चौसठवें, कोलकाता एक सौ सत्तरवें और नई दिल्ली एक सौ बहत्तरवें स्थान पर है। मर्सर की स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में स्थित है। इस पॉइंट को भी आप नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला इलेक्ट्रिक एक्सकेवेटर किस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो वॉल्वो कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट कंपनी ने लॉन्च किया है। दोस्तों, अभी हाल ही में साउथ एशिया के सबसे बड़े कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट इवेंट एक्सकॉन दो हज़ार तेईस में वॉल्वो कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट कंपनी ने देश का पहला इलेक्ट्रिक एक्सकेवेटर लॉन्च किया है। दोस्तों, एक्सकेवेटर आपने देखा होगा जहां पर कंस्ट्रक्शन का काम चलता है वहां पर इसका यूज किया जाता है। दोस्तों, इस इलेक्ट्रिक एक्सकेवेटर की जो बैटरी है उसको एक बार चार्ज करने पर छह से आठ घंटे तक वर्क किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, नारी शक्ति बचत खाता किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा नारी शक्ति बचत खाता लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों, बैंक ऑफ इंडिया ने नारी शक्ति बचत खाता लॉन्च किया है। यह अठारह वर्ष और उससे अधिक आयु की महिलाओं की जरूरतों को पूरा करता है। बैंक ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें तो यह एक भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छह में की गई थी।
रजनीश कर्नाटक वर्तमान में इसके एम डी और सी ई ओ हैं। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई महाराष्ट्र में। अब हम रिवाइज करेंगे कल के current affairs को, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। लास्ट में पूछेंगे आपसे क्वेश्चन जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तो कल का पहला क्वेश्चन था, भजन लाल शर्मा किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? राजस्थान। डोनाल्ड टस्क किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं? पोलैंड। तैंतीसवां व्यास सम्मान किसे प्रदान किया गया है? पुष्पा भारती को। वर्ष दो हज़ार तेईस में भारत में सबसे अधिक सर्च किया जाने वाला टॉपिक क्या है? चंद्रयान थ्री। संयुक्त राष्ट्र में दो हज़ार तेईस दिवाली पावर ऑफ वन पुरस्कार किसे दिया गया है? बान की मून को। भारत का सबसे बड़ा अत्याधुनिक खेल विज्ञान केंद्र कहां स्थापित किया गया है? भुवनेश्वर में। विनबैक्स तेईस अभ्यास भारत और किस देश के बीच आयोजित किया जा रहा है? Vietnam. I C C player of the month November दो हज़ार तेईस किसे चुना गया है? ट्रेविस हेड को। किस देश के द्वारा विश्व के पहले चौथी पीढ़ी के परमाणु रिएक्टर का अनावरण किया गया है? चाइना। सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस दो हज़ार तेईस कब मनाया गया है? बारह दिसंबर दो हज़ार तेईस को। दोस्तों आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम भारतीय संविधान के अनुच्छेद डिस्कस करेंगे। तो अनुच्छेद तीन सौ इकसठ में राष्ट्रपति, राज्यपाल और राज्य प्रमुखों यानी कि राजदूतों का संरक्षण बताया गया है। तीन सौ चौसठ में महापत्तन और विमान क्षेत्रों के बारे में विशेष उपबंध किए गए हैं। तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन का प्रावधान किया गया है। तीन सौ उनहत्तर में राज्य सूची के कुछ विषय के संबंध में संसद को कानून बनाने की शक्ति बताई गई है। तीन सौ सत्तर में जम्मू कश्मीर से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। यहाँ पर आपके माइंड में एक सवाल आएगा कि अभी कुछ समय पहले तो पढ़ा है कि तीन सौ सत्तर को हटा दिया गया है, लेकिन आप याद रखिएगा कि जो अनुच्छेद तीन सौ सत्तर है वो वहीं पर है और उसमें जो जम्मू कश्मीर से संबंधित प्रावधान थे उनमें बदलाव किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को रिमूव नहीं किया गया है, वो वहीं पर है, लेकिन उसमें जम्मू कश्मीर से संबंधित जो प्रावधान थे उनमें बदलाव किया गया है। तीन सौ इकहत्तर में महाराष्ट्र और गुजरात के संबंध में विशेष उपबंध बताए गए हैं। तीन सौ छिहत्तर में बात करें तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के बारे में उपबंध किया गया है। तीन सौ सतहत्तर में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के बारे में उपबंध किया गया है। तीन सौ अठहत्तर में लोक सेवा आयोग के बारे में उपबंध किया गया है। तीन सौ तिरानवे में संक्षिप्त नाम का वर्णन किया गया है और तीन सौ पंचानवे में निरसन है। तो दोस्तों इस प्रकार से भारतीय संविधान की तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद की जो सीरीज थी वो पूरी होती है। कल से अगले टॉपिक को डिस्कस करेंगे। कल के current affairs में पूछा गया था दिया कुमारी किस राज्य की डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनी है? आंसर हो जाएगा राजस्थान। तो लगभग सभी लोगों ने इसका आंसर राजस्थान बताया हुआ है। इसके अलावा एक और क्वेश्चन पूछा था कि बत्तीसवां व्यास सम्मान दो हज़ार बाईस किसे दिया गया है? तो वो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को दिया गया है उनकी रचना पागल खाना के लिए। तो इसी प्रकार से आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाए उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आज का क्वेश्चन है, मिशन दक्ष किस राज्य से संबंधित है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का।